ते से कंप्यूटर ग्राफिक्स प्रोग्राम इन डेव c c++ जाने कि डेव cc++ में कम्प्यूटर ग्राफिक्स का प्रोग्राम कैसे करेंगे आप डेरेक्टली ठीधे तौर पे आप आप कंप्यूटर ग्राफिक्स का प्रोग्राम डेव सी प्लस प्लस में नहीं लिख सकते हैं क्योंकि अगर आप कंपाइल कराने का और लिखने का पोसिस भी करेंगे तो आपका डेव काईडिटर आपको करें मैसेज देगा कि नो सच फाइल और डायरेक्ट जानके लिए प्रोगाम मरेकर कि आपको बता जिता हूँ देखिए आपलोगि उसकी स्टेप्स को नोट कर लेंगे 406 का आप लोग सभी उसमें एक एक प्रोग्राम को आज मैं कन्फिगर कर देता हूँ और आप लोग अपने लैप्टोप में इविल कन्फिगर अन्योर सिस्टम so that you can write this program, इस program को आप लिख सके और compile करा सके तो सारी चीज आप लोग करेंगे ताकि प्रोग्राम लिख पाईएगा तो पहले तो मैं एक प्रोग्राम का एक्जाम्पल लेता हूँ फिर आपनों को एक करके सारी चीजों के बारे चर्चा में करूँगा कि कैसे रिफाइन करेंगे अब जैसे आप इसे कराएंगे तो क्या होगा किसी नाम से सब्किए तो आपके सामने एक चीज दिखेगा जो आपके सामने थोड़ी दिर में आ जाएगा अभी तो मैंने कन्फिगर कर दिया है देखिए कम्पाइलर कम्पाइल कर रहा है टोटा थोड़ी देर में आपके सामने आ जाएगा अभी मैंने इसमें कन्फिगर किया है इसलिए ये सारी चीजे भी दिख रही आपको मैं भी एक पर चल देता है अब देखिए एक्जीक्यूट तो फिलहाल हम लोग आते हैं अपने टॉपिक में ध्यान देंगे जब भी आप अगर प्रोग्राम करना चाहते हैं लिखना चाहते हैं तो उसके लिए और उससे पहले आपको ग्राफिक्स नाम का एक सौफ्वेर आपनों को डाउनलोड करना होगा इस टेप वन क्या करना होगा मैं आप लिख दे रहा हूं स्टेप वन डाउनलोड मैं आपको को सेंपल कॉपिय देज दूगा ताकि आपको करना पड़ें कन्फिगर करना होगा आपको लूँको डाउनलोड ब्र देब C और C++ ग्राफिक्स डाउनलोड सेब डाउनलोड ग्राफिक्स ग्राफिक्स को डाउंडूड कर, step 2 है like इस तरीखे से, फिर इस्टेप 2, include, copy, graphics.h, copy, ध्यान दीजेगा राजा, जहां पर समझ में नहीं आ है, पूछेंगे, चुकि इसी इस्टेप से आप लांको, configure खुद से करना है, देखें, यहां पर क्या करना है, step 2, copy, graphics.h, and, and, bin, bgim.h, bin, bgim.h, क्या करना है, step 2, copy, graphics.h, and, bin, bgim.h, इस दोनों को क्या करना है, आपको, copy करना है, और copy करने के बाद, वो मैं आपको दूँगा, मैं आपको दे दूँगा, इस फोल्डर में ध्यान देजिए, you will copy, graphics.h, और bgim.h, इस दोनों फाइल को आपको copy करना हो, और copy करने के बाद, paste into, आपको dev की जो जो library है, dev cpp, मैं यहां पर कर रहा हूँ, आपके सामने, कड़के दिखा रहा हूँ, देखें, मैंने यहां पर copy और bgim, दोनों को copy किया, और फिर हम लोग जाएंगे, dev cpp, जहां पर हमारा dev का file है, बना हुआ है, program files के अंदर भी आप जा सकते है, जहां पर आपकी file बनी हुई है, देखे, dev cpp और यहां पर, you will click on the min gw64, जान देएंगे, here you will select the folder min gw64, paste into dev cpp, min gw64, min gw64, min gw64, min gw64, और इस पर जैसे ही आप click करेंगे, then x86, then x86, 64, इस पर जाखे, x86, अभि नंदन कुमार समझ में आ रहा है, क्या करना है, मैं एक पर फिर से पुना हूँ, उस चीज की पुनार विड़ती कर दूँगा, लेकिन पहले अभी तथ्थ को समझे की कैसे करना है, paste into dev cpp, min gw64, x86, 64, gw mean gw32, अब देखी, अब जैसे ही आप page पर किया, तो आपके सामने जो आ गया, यहाँ पर ध्यान देंगे, बहुत सारे चीज़े, तो यहाँ पर हम select करेंगे include, कौन सा फोल्डर सेलेक्टेरी, include, and select include folder, हम क्या कर रहा है कुछ समझ में आ रहा है? क्या कर रहा है हम क्या कर रहा है? बता रहे हैं कि बता रहे हैं कि ग्राफिक्स में प्रगांमिंग कैसे होगा चलिए आज चेक है आप समझदार है आप सब कुछ आपका ओक्य है ता आप बेढ़र कर सकती है चलिए राजा आप ध्यान दीजिए हम क्या समझाना चाहरा है साइध आप समझ रहा होंगे देखे तो यह क्या है यह आपको उम्दे देंगे copy graphics.h and bbzm.h and paste into dv dev cpp mean gw 6486 gw 64 w 64 mean g 32 and select include folder राजा कोई दिक्कत है यहां तक अब नंदा अब क्या है यहां पर देखे यहां पर हमने इस folder को रख दिया देखे आपके सामने include नाम का फोल्डर पर पूरी चीडायक्टिव आ गए बनके graphics here you will see there are lot of directives which resides in this जो यहां पर है अब फिर क्या करेंगे back आएंगे और हमारी जो फाइल थी जहां पर हमारा विन जहां पर graphics को मैंने लाया था वहीं पर फिर जाएंगे पुना और फिर वहां पर क्लिक करेंगे और वेन तब हम लोग test विन पर देखेंगे पहले हमारे पास है तो हमें लोग इस प्रोग्राम को विदेश सकते हैं तो हमारे सामने एक चीज दिख रहा है जो आपके सामने भी दिख रहा होगा और यह है console application.graphics इसको आप copy करेंगे यहां से और फिर आप seed drive पर जाएंगे seed drive पर जाके और आप फिर templates में जाएंगे and here we will see console graphics इसको आप paste कर देंगे तो पहले से चुकि कि मैं यहां पर copy कर चुका हूँ इसलिए यहां पर already आपको दिखा रहा है console graphics storage चीज़ के second step third step क्या करना है copy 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 6 console graphics console graphics and paste and paste and paste into and paste into copy console app graphics and paste into and paste into templates paste into dev C or C++ templates and in step 4 step 4 step 4 4 step step 4 and we can select and and here we can paste of this extensions what is the graphics file dot a so here यहां पर बात करें तो हम लोग बैसिकली लिप बाले फोल्डर्स में आते हैं और यहां पर जो भी फाइल हमारी पड़ी हुई राती है उसको यहां पर पेस्ट कर देते हैं तो हमारी सारी फाइल आ जाती है अगर है तो फाइल आ जाएगी देखिए फाइल से थी फाइल यहां पर आ चुप यहां तो आई थिंक आपने यहां पर भी समझा फिर से पर रिपिट कर दें कॉंपी अब नंदन कुमार समझ में आ रहा है कॉंपी लीब अब क्या होगा वो तो कंपाइल हो जाएगा तब पता चलेगा लीब बी जी जी आई डॉट ए जी जी आई डॉट ए एंड पेस्ट एंड पेस्ट इन्टू यह बहुत कंफिगरेशन करने का तरीका है और बहुत इंपोर्टेंट भी है अग्सेटीए लीब एन्ट लीब यह अन्घ्टैस अवंडेशन करते बीब टाओ को वह अजिएगर्णिए सिक्स्टिफोर विन विन जी डवलू थर्टिटू जी डवलू थर्टिटू ये सारे चीजे आपके सामने वस्तुष्टि थी आप लोगों के सामने आ चुका है और मैं उम्मीद करता हूँगे आपने चीजें को समझ भी गया होगी अगर नहीं समझे हैं पहले इसको सेंड कर दिजे अभिनानली अभिनानलन रूप से बिवारी तोर से मैं इस चीज को करके बताता कि आखे ग्राफिक्स की फाइल को कैसे डेव सी सी प्लस प्लस में इंक्लूट करते हैं. ठीक है class? तो पहले हम devcc++ को uninstall करेंगे. मैं यह करके बताता हूं, इसको आपने send कर दिया, इस पर लाउज चलीए. अब एक पर मैं steps follow-up करके बताता हूं कैसे करना है. जैसे पहले हम कहां जाएंगे class? ध्यान दिजिए. पहले control panel पर जाएंगे first. पहले जब programs हैं, हम देखेंगे where is my file? where is my devc++? कहां पर हैं? तो उसको select करेंगे, ध्यान दिजिए. मैं पुना उस इस्तितिव को अबद कराने के लिए आपको फिर से बता रहा हूं. तो चीजों को ज़रा ध्यान से और गाराई से समझिएगा. जिनको समझ में नहीं आ रहा है, so please you can take a screenshot जो मेरी activity परफॉर्म हो रही हूं, सबका screenshot आप ले सकते हैं के करेंगे. इसको uninstall कर दिया मैंने पहले uninstall करेंगे. चुकि बस्तितिति क्या है पहले से जो file बनी होई होगी वह उसमें configure over configured हो जाता है. तो इस समस्याओं से निजात पाने के लिए वहतर यही है कि आप क्या करेंगे जो डेव आपके पास है जो डेव आपके पास है उसको पहले आप uninstall करें complete way में not partially complete uninstall करेंगे पहले फर्स्ट वर क्या करेंगे राजा अविलन दन uninstall करना है और जैसी एक option आएगा आपके सामने here you will see such types of masses in front of you do you want to remove all the remaining configuration files क्या आप चाहते हैं जो भी configuration क्या तो बिलकुल चाहते हैं yes और अगर आपने no कर दिया तो फिर problem आजाएंगे तो इसलिए आप complete उसको remove कीजिएगा यानि हर तरह के configuration को हटा देना है अब हो चुका है complete uninstall step one complete हो गए है रितुल कुमारी समझ में आ रहा है कि नहीं कि सब ठीक है आगे बड़ें रितुल बाकि आप जो समझा रहे हैं समझ में आए अब पहला काम क्या करना है step one में क्या करना है देखिए रितूज डिलीट करना है अनिस्टॉल करना है डिलीट टिलीट नहीं करना है uninstall करना है uninstall complete करना है कि partial करना है complete करना है अब यहां पर जाएंगे अब हमारे पास जो डेव पढ़ा हुआ है उसको यहां से select करेंगे और फिर आजा कि run as administrator कर देंगे ठीक है ध्यान दिजिएगा अब यहां ध्यान दिजिए run as administrator करेंगे और फिर yes करेंगे अब क्या है यह फिर से उस file को setup विंग करेगा और unpacking करते हुए उस सारे complete जैसे 100% complete होगा अपने form में आ जाएगा ताकि सारे file को extract कर सकें हम आपनों को अगर यह file हो सकता है किसी किसी के प्रोसेसर विंडूज में काम न भी करें जो आपने किया ग्राफिक्स तो उसके लिए अलग से एक dev c cpp dev cpp मैं आपनों को दे दूँगा जो की file hippo में या website पर आपनों को नहीं मिल पाएगा वह अलग से अगर यह graphics काम नहीं करता है तब उस परिस्तिती को ध्यान में रख के हम ऐसा करेंगे फिलाल मुझे उम्मीर है कि आपनों को यह काम कर जाएगा यहां पर install कर दीए अब क्या करेगा यहां पर आपके सामने बनके आ जाएगे और जैसी यह फाइल आएगी इसके बाद हम लोग चलेंगे कहां पर आमने याद आपके जाएंगे सी ड्राइब में और सी ड्राइब में किस फोल्डर में जाएंगे प्रोग्राम फाइल्स के अंदर जाएंगे देखिए आज जो मैं चीज बता रहा हूं बहुत इंपोर्टेंट है फिर से दुबरा रिपीट कर रहा हूं अगर यह नहीं समझेंगे तो ग्राफिक्स का प्रोग्राम यू कन नॉट राइट ग्राफिक्स प्रोग्राम इन डेप सी पी पी आज वैल आज आप उसको रन भी नहीं करा सकते तो यह चीज ध्यान ना कियेगा इसलिए अच्छे से करेंगे अब क्या है अब यहां को सब को बंद करेंगे अब क्या करेंगे फिर मैं आपको यह फाईल दूगा गाफिक्स की फाईल मैं आप लोगों को को आज मैं कोशिश करूंगा कुछी देर में आप लोगों को डिस्टिट करा दूं लेकिंगे जो कि नेक्स्ट बैच है तो अमन 330 के आसपास आप लोग मुझे मैसेस करिएगा तो मैं आपनों को प्रवाइट करा दूंगा देगे फिर हम जाएंगे जहां इसको करेंगे रिटेष यादव ग्राफिक्स को सेलेक्ट करेंगे और इसको क्या कर लेंगे रिटेष कुमार कोपी कर लिए और अब यहां पर आ गाए C और फिर हम लोग जाएंगे प्रोग्राम फाइल्स के बाद हम लोग जाएंगे डेव CPP देव CPP के बाद then we will go into the mean gw64 mean gw64 और फिर हम लोग आएंगे x86 64 w64 mean gw32 इस पर क्लिक करेंगे and here we will select on the include folder अब नंदन कुमार सब का screenshot ले लिजिए या दिमाग में अपना screenshot त्यार कर लिजिएगा फिर include पर क्लिक करेंगे and here जो फाइल मैंने copy किया था कहां पर फाइल एक graphics.h c header file और bin vzim.h header file इस दोनों को copy करके इस include नाम के डारेक्ट्रिस में हमनों इसको paste कर देंगे जैसी paste करेंगे तो permission वागेगा क्यूंकि यह c drive का extensions है तो c में जब भी कुछ ऐसी अब क्या करेंगे पुना हम लोग अपने graphics देब बले में आ जाएंगे और फिर यहां पर select करेंगे console 6 console app graphics दिख रहा है कि नहीं आपको अभिनांदन 6 console app graphics इसको क्या करेंगे here we will select and copy इसको select और देखिए ध्यान लखिएगा सब को अलग अलग डायेक्ट्री में रखना है थोड़ी भी आसावधानी हुई तो आप समझ लीजिए अलवेला पार्ट टू बन जाईएगा तो बहतर आप लोग समझ सकते हैं अब आ जाएंगे बैक और फिर देखेंगे हमारा console है अब console है तो console कहां पर जाएगा और बैक करेंगे और मैंने पहले ही आप लोगों से चर्चा किया था इस बारे में कि टे परमीशन मानेंगे और हम लोग इसको continue करेंगे क्या होगा console app ग्राफिक स्पेस्ट अब नंदान कोई दिक्कत यहां तक step to complete अब फिर क्या करेंगे a third step क्या करेंगे लीव अब इसको जीव नहीं समझ लिजेगा रितुल और कहिएगा उक्के सब कुछ है यह लीव जी आई है ठीक है रितुल लीव जी आई डॉट ए फाइल को फिर सेलेक्ट और कॉपी करेंगे and we will come on to the back आएंगे और फिर यहां पर हम लोग जाएंगे कहां पर जी तुल कहां पर जाएंगे mean gw64 click फिर आगेन then we will go in to the एकषट शिक्स्टिफॉर और हमारे सामने लीव नाम का यहां पर दिख रहा है यहां रखेगा तो एक यहां पर पे प्रेश्ट कर दिजी ओके अगर आपने कर दिया तो बैतरी नहीं और अगर आपने वहां पर कर दिया तो आप यहां पर भी तो कर सकत हैंं कि जहां पर आपको समझ में आए आपने उन चीज़ों को वहां पर भी कर दिया कि का क्लास उम्मीद करते है हैं इस तरीके से सारे सेटेंग क्या होंगे अब अन्य नंकुमार सभी complete हो गया अब क्या करेंगे हाँ अब हम लोग क्या करेंगे चिक करेंगे ग्राफिक्स क का फाइज जो हम लोग ने बनाया क्या हुआ सही है भी या नहीं है तो देखिए आपके सामने में एक ओपन करने जा रहा हूं कि आप देखिए एक स्ट्राप्रिक साथ चुका है डॉट सी पीपी कि एक जिक्यूट तक कंपाइल एंडर यह कंपाइल हो रहा है और जैसे यह कंपाइल अगर हो जाएगा तो आपके सामने आप्पूट आजाएगा ग्राफिक्स अगर जिनके सिस्टम में अच्छा होगा अभी मैंने जो सेटिंग बताया साथ आप लोग अगर कर लिए होंगे तो बहतर है मैं ऐसे आप लोग के फाइल अभी जस्ट भेजी देता हूं चुकि आप लोग के लिए बहतर होगा आप लोग के सामने कंपाइल होगा यहाँ पर ग्राफिक्स का है सट्द आप लोग क्या करेंगे अपने फाइल फोल्डर में जहाँ पर जितने फाइल डिया है यह टो टूटन पर व्यां अभिन्न दल कुमान ईजितने पर गाफ लोग से क्लास नहीं आप प्रोटल प्रोग्राम आज आप लोग को मैंने कंफिगरेशन बता दिया कि how you can configure ग्राफिक्स इन डेव सीसी पीपी हां बोलिये रहा हुआ जैसे यह पहले तो करना होगा तो आज तो पहले आप लोग जाके कंफिगर करेंगे अब फिर कंपाइल और रन बता दे बहुत अच्छा पर्शन इनका था और मैं इस चीज़ को बताना भी चाहूंगा यासे हमने सारे काम कंप्लीट कर लिए फिर डेव c c++ पे क्लिक करेंगे यहां पर क्या करें तो द्यान ने किए का प्रग्राम करते थे अभिन दन्दन कमार वह प्रग्राम आप इसमें ऐसे नहीं करेंगे आप क्या करेंगे है आप और यहां पर आपके सामने हैं केंगे सिलेक्ट करें इंप्टी फोरियक्टtest कुलिए और कर देंगे जैसे हो कें देखेंगे हमारे सामने एक इस तरह का बन गाएगा आपके लोकेशन पर चाहते हैं जहाँ पे चाहते हैं अब अपने शुद्धान साइस को फोल्डर बना सकते हैं अब जितनी भी फाइल आप बनाते चले जाएंगे इस प्रोजेक्ट का अंदर आप निव फाइल अड़ कर दीजी टिस्ट्र झानी याद रखिए गराफिक्स में जोभी कमपाइल कराते हैं अब फाइल कराते हैं अलग अलग फाइल नहीं होगा आप देख रहा है ना हमें एक साइड किया अब हमारे जो फाइल हो दूम ये जो कमपाइल कराना है वहाँ प Qeagir हमाउड को फाइल हम कि यहां पर क्या करेंगे कि हैस इंक्लूट समझ में आ रहा है कि नहीं कैसे प्रोग्राम कर रहा है आप देखेए यहां पर कॉपी करेंगे फाइल वन में तो पहले इसको से अंडाइल 1 अंडाइल 2 अंडाइल 2 में लिए आप सेलेकर कर टेस्ट कर दो अब हमारा फाइल सेवा आप इसमें कर सकते हैं प्रोगाम 2 पी टू कुसे बजाएगा दोल कोई देखकर आप इसको आप कम आपको कराणा है आप अपना कंपािल करादी और जैसे अगर कंपाइल होगा अमान एक एक करकर प्रोग्राम इस तरीके से आपको पुरा कर जाएगा अगर प्रीतू करांना चाहते है्नि तो प्रेक्ट आपस्के cup कर आपके पास फाइल हो आप इसमें फाइल को आड खरके एड एक तरीका है अगर वो काम नहीं कड़े तो पुर्जेक्ट आप्शन पे जाएंगे और पुर्जेक्ट आप्शन पे जाने के बाद आप लोगो परामीटर्स दिखेगा इस परामीटर्स के अंदर जाके बहुत सारे आर्गमेंट पास कर देंगे तो भी ग्राफिक्स का प्रगाम हम लोग कर सकते हैं तो आज मैंने आप लोगों से चर्चा किया कि ग्राफिक्स अगर जो मैंने अभी मोड बताया है अगर वह सक्सेस्पुली अगर आप लोगों से हो जाता है यानि पारामीटर्स को अभी लंदन कुमार क्या करेंगे यहां पे लिंकर को सेट अंतरगत पारामीटर टैप के अंतरगत लिंकर जो है उसको अम लोग सेट अप कर देंगे और ओके कर देंगे अभी नंदन कुमार कोई दिक्कत तो क्या है अभी जो पहला स्टेप अभी मैंने प्रोसेस बताया है अगर यह प्रोसेस काम कर गया और फुट आ गया तो फिर पारामीटर लिंक करके तुरू इसको कमपाईल करके बनाएंगे तो ऐसी परिस्टी निर्वर करती है आपके सिस्टम के आर्किटेक्चर के वह भी मायने रखता है तो क्लास अभी मैं अब लेक्चर ओबर करूंगा कम्पलेट और आप लोग को कुछ देर में मैं ग तो आप क्या करेंगे अविनांदान इन दोनों जो हैं आमाना और रितेस इनको अब आखी को समझा दिजिएगा और कमपाईल करें अगर हो जाए तो वेरी गुड और नहीं तो फिर मैं आपनों को बताऊंगा ठीक है कलास तो थैंक्यू अलब यू थैंक्यू सो मच आप ल आप लिए एने थैंक्यू